अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप सबका मेरे चैनल पर वापस से स्वागत है। तो यह है gold का चार्ट। दस डॉलर के आसपास gold नीचे चल रहा है। अपनी फ्राइडे की क्लोजिंग से अगर आप देखोगे तो gold तकरीबन दस डॉलर के आसपास नीचे है। तेईस सौ तेईस डॉलर के आसपास gold अभी चल रहा है। वीकली gold का एनालिसिस, crude oil का एनालिसिस ऑलरेडी मैं पोस्ट कर चुका हूँ अपने चैनल पे। अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है और वीडियो के लास्ट में भी है। तेईस सौ तेईस, तेईस सौ चौबीस डॉलर के आसपास चल रहा है। थोड़ा सा और नीचे आ जाएगा तो gold वीक जोन में ज़रूर चला जाएगा। कब जाएगा gold वीक जोन में? जब हमारा सपोर्ट ब्रेक होगा। और हमारा सपोर्ट है आज का तेईस सौ बारह डॉलर का। रेजिस्टेंस है आज का हमारा तेईस सौ छत्तीस डॉलर का। ट्रेंड इसका पॉजिटिव बरकरार है gold का अभी, जब तक तेईस सौ बारह इंटैक्ट है। चलते हैं सिल्वर की तरफ। सिल्वर में भी तकरीबन एक परसेंट के आसपास का जो है डाउन साइड देखने को मिला है। जैसे ही मार्केट आज खुली है, एक अच्छी प्रॉफिट बुकिंग टाइप आप कह सकते हैं मार्केट में आई है। उनतीस छब्बीस के आसपास चल रहा है, उनतीस बीस के लोज ऑलरेडी सिल्वर बना चुका है। आज शाम को एम्पायर स्टेट मैन्युफैक्चरिंग का डेटा है, तो उस पर नज़र रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट डेटा रहेगा वो। डेटा का अपडेट मैं आपको Whatsapp channel और Telegram channel पे दे दूंगा, दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं दोनों जगह। उनतीस पच्चीस और उनतीस छब्बीस के आसपास चल रहा है सिल्वर। तो आज का रेजिस्टेंस और आज का सपोर्ट क्या है देख लेते हैं। आज का सिल्वर का सपोर्ट है उनतीस डॉलर दस सेंट का, रेजिस्टेंस है आज का उनतीस साठ का। ट्रेंड सिल्वर का फ्लैट बरकरार है, पॉजिटिव जोन में फ्राइडे की क्लोजिंग के आसपास ज़रूर आ गया था, बट जिस तरीके से ओपनिंग हुई है, जिस तरीके से कारोबार फ़िलहाल अभी कर रहा है, उससे अब फ्लैट जोन में सिल्वर आ चुका है। Crude oil पे चलते हैं। सतहत्तर अस्सी के आसपास crude oil चल रहा है, ऑलमोस्ट वीक जोन में है, ऐसा नहीं है कि थोड़ा सा भी पॉजिटिव जोन में हो।
सपोर्ट है आज का छिहत्तर पचास का, रेजिस्टेंस है आज का उन्यासी बीस का। ट्रेंड फ्लैट टू वीक है, तो रखिएगा ख्याल, फ्लैट टू वीक कहा जा सकता है इसे। थोड़ा सा मार्केट में शांति रखने की ज़रूरत है। थोड़ा सा ट्रेडिंग अगर आप कर रहे हैं तो एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ ट्रेडिंग कीजिएगा। यूरो पे आ जाते हैं। यूरो पे जो आपको लेवल दिख रहे हैं ये हैं फ्राइडे के लेवल्स, तो levels will have to be change now. आज का सपोर्ट है 670 का, रेजिस्टेंस है आज का 750 का। ट्रेंड यूरो का वीक जोन में ही है, तो रखिएगा ख्याल। ब्रिटिश पाउंड की तरफ चलते हैं। छब्बीस सौ चौरासी के आसपास ब्रिटिश पाउंड चल रहा है। अगेन जो लेवल हैं फ्राइडे के लेवल हैं, that will have to be change now. Support है आज का 2650 का, रेजिस्टेंस है आज का 2750 का। ट्रेंड ब्रिटिश पाउंड का वीक जोन में ही है, अगर रेजिस्टेंस ब्रेक होता है तो ज़रूर पॉजिटिव जोन में आ जाएगा। चलते हैं क्रिप्टो करेंसीज की तरफ। सबसे पहले बिटकॉइन, ये हैं फ्राइडे के levels. Level will have to be change now. Support at 65,000 now, resistance at 67,500। Trend bitcoin का अभी भी वीक ही है, ट्रेंड में कोई चेंज नहीं हुआ है। एथेरियम पे चलते हैं, जो पॉजिटिव जोन में है, दैट इज स्ट्रेंज। 3560 का रेजिस्टेंस था तो रेजिस्टेंस ब्रीच हो चुका है, तो इसका मतलब अब आ गया है पॉजिटिव जोन में। सपोर्ट है आज का 3470 का, रेजिस्टेंस है आज का 3660 का। ये पॉजिटिव जोन में आ गया है, दैट इज स्ट्रेंज, तो रखिएगा ख्याल। बाकी पेड सिग्नल्स की जानकारी और Market Commentary की जानकारी के लिए मेरी टीम का व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में है, मेरी वेबसाइट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। लाइव डेटा का अपडेट टेलीग्राम और Twitter पे और व्हाट्सएप के चैनल पे आता है। सारे के सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।